नमस्कार मित्रों, आइए सुनते हैं मुन्सी प्रेम चन की लिखी कहानी नरक का मार गया, रात भत माल पढ़ते पढ़ते, ना जाने कब नीद आ गई कैसे कैसे माहत्मा थे, जिनके लिए भगवत प्रेम ही सब कुछ था, इसी में मगन रहते थे आईसी भक्ती बड़ी तपस्या से मिलती है, क्या मैं यह तपस्या नहीं कर सकती इस जीवन में और कौन सा सुक रखा है, आब हुसरों से जिसे प्रेम हो वह जाने यहां तो इनको देखकर आँखे फूटती हैं, धन दावलत पर जो प्राण देता हो वह जाने यहां तो इसका नाम सुनकर ज्वर सा चढ़ाता है, कल पगली सुसीला ने कितनी उमंगों से मेरा स्रिंगार किया था, कितने प्रेम से बालों में फूल गूथे थे, कितना मना करती रही, ना मानी, आखेर वही हुआ जिसका मुझे भै था जितनी देर उसके साथ हसी थी, उससे कहीं ज्यादा रूई, संसार में आईसी भी कोई इस्त्री है, जिसका पती उसका स्रिंगार देखकर सिर से पाउं तक जल उठी, काउन आईसी इस्त्री है, जो अपने पती के मुह से ये सब्द सुने, तु मेरा पर लोग बिगाड़ो और कुछ नहीं, तुम्हारे रंग ढंग कहे देते हैं, और उसका दिल विस्खा लेनों को न चाहे, भगवान, संसार में आईसे भी मनुष्य है, आखिर मैं नीचे चली गई, और भक्त माल पढ़ने लगी, अब ब्रंदावन बिहारी ही की सेवा करूंगी, उन्ही को अपन स्रिंगार दिखाऊंगी, वह तुदेख करना जलेंगे, वह तुद मेरे मन का हाल जानते हैं, भगवान, मैं अपने मन को कैसे समझाओं, तुम अंतर यामी हो, तुम मेरे रोम रोम का हाल जानते हो, मैं चाहती हूँ कि उन्हें अपना इष्ट समझों, उनके चरणों की करू, उनके इसारे पर चलू, उन्हें मेरी किसी बात से, किसी वहार से ना मात्र भी दुख ना हो, वह निर्दोस हैं, जो कुछ मेरे भाग में था, वह हुआ, ना उनका दोस है, ना माता पिता का, सारा दोस मेरे नसीबों ही का है, लेकिन यहां सब जानते हुए भी, जब उन्हें आते देखती हुँ, तो मेरा दिल बैठ जाता है, मोह पर मुर्दनी सी च्छा जाती है, सिर्व भारी हो जाता है, जी चाहता है, इनकी सूरत ना देखूँ, बात तक करने को जी नहीं चाहता, कदाचित, सत्रू को भी देखकर किसी का मन इतना किलांत ना होता होगा उनके आने के समय दिल में धड़कन सी होने लगती है, दो एक दिन के लिए कहीं चले जाते हैं, तो दिल पर से एक बोज सा उठ जाता है, हस्ती भी हूँ, बोलती भी हूँ, जीवन में कुछ आनन्द आने लगता है, लेकिन उनके आने का समाचार पाते ही, फिर चारों और अंधकार, चित की ऐसी दसा क्यों है, यह मैं नहीं कह सकती, मुझे तो ऐसा जान पड़ता है कि पूर्व जन्व में हम दोनों में वायर था, उसी वायर का बदला लेने के लिए इन्होंने मुझे से विवाह किया है, वही पुराने संसकार हमारे मन में बने हुए हैं, नहीं तो वह मुझे देख देख कर क्यों जलती, और मैं उनकी सूरत से क्यों घ्रणा करती, विवाह करने का तो यह मतलब नहीं हुआ करता, मैं अपने घर इससे कहीं सुखी थी, कदाचित मैं जीवन परियंत अपने घर आनन्द से रह सकती थी, लेकिन इस लोग प्रथा का बुर जो अभागनी कन्याव को किसी न किसी पुरुस के गले में बान देना अनिवार समझती है, वह क्या जानता है कि कितनी यूतियां उसके नाम को रो रही हैं, कितने अभिलासाओं से लहराते हुए, कोमल हिरदय उसके पहरों तले रहों दे जा रहे हैं, यूति के लिए पती क कैसी कैसी मधुर कलपनाओं का सुरूत होता है, पुरुस में जो उत्तम है, स्रेष्ठ है, दर्सनी है, उसकी सजीव मूर्ती इस सब्द के ध्यान में आते ही उसकी नजरों के सामने आकर खड़ी हो जाती है, लेकिन मेरे लिए यह सब्द क्या है? हिरदा में उठने वाला सूल, कलेजे में खटकने वाला काटा, आखों में गड़ने वाली किरिक्री, अंतह करण को बेधने वाला व्यंग बाण, सुसीला को हमेशा हस्ते देखती हूँ, वह कभी अपनी दर्दृता का गिला नहीं करती, गहने नहीं है, कपड़ी नहीं है, भाड़ी के नन्हे से मकान में रहती है, अपने हाथों घर का सारा कामकाच करती है, फिर भी उसे रोते नहीं देखती, अगर अपने बस की बात होती, तो आज अपने धन को उसकी दर्दिता से बदल लेती, अपने पती देव को मुश्कराते हुए घर में आते देखकर, उस इस पर तीनों लोग का धन निवचावर कर दूँ आज मुझसे जब तना हो सका मैंने पूछा तुमने मुझसे किसलिए विवाह किया था यहाँ प्रस्ण महीनों से मेरे मन में उठता था पर मन को रोकती चली आती थी आज प्याला छलक पड़ा यहाँ प्रस्ण सुनकर कुछ बाउखला से गए बगले जहाकने लगे खी से निकाल कर बोले घर समभालने के लिए ग्रहस्ती का भार उठाने के लिए और नहीं क्या भोग विलास के लिए घरनी की विना यह आपको भूत का डेरा सा मालूम होता था नवकर चाकर घर की संपत्ति वड़ाई देते थे जो चीज जहां पड़ी रहती थी वहीं पड़ी रहती थी उसको देखने वाला ना था तो अब मालूम हुआ कि मैं इस घर की चौक्सी करने के लिए लाई गई हूँ मुझे इस घर की रक्षा करनी चाहिए और अपने को धन समझना चाहिए कि यह सारी संपत्ति मेरी है मुख्य जाने में घर की चौक्सी करती थी जितना वह चाहते थे उतना ना सही पर अपनी बुद्धी के अनुसार आवस्य करती थी आज से किसी चीज को भूल कर भी चूने की कसम खाती हूँ यह मैं जानती हूँ कि कोई पुरुस घर की चौक्सी के लिए विवाह नहीं करता और इन महासा ने चिड़ कर यह बात मुझसे कही लेकिन सुसीला ठीक कहती है इन्हें इस्त्री के विना घर सूना लगता होगा उसी तरह जैसे पिंजरे में चिडिया को ना देखकर पिंजरा सूना लगता है यहां है हम इस्त्रीयों का भाग गया मालूम नहीं इन्हें मुझ पर इतना संदेह क्यों होता है। जब से नसीब इस घर में आया है इने बराबर संदेह मुलक कताक्च करते देखती हूँ। क्या कारण है जरा बाल गुत्वा कर बैठी और यह ओड़ चमाने लगे। कहीं जाती नहीं, कहीं आती नहीं, किसी से बोलती नहीं, फिर भी इतना संदेह, या अपमान असह है, क्या मुझे अपनी आवरू प्यारी नहीं, या मुझे इतनी छिछूरी क्यों समझते हैं, इन्हें मुझे पर संदेह करते लज्जा भी नहीं आती, काना आदमी किसी को हसत देखता है तो समझता है लोग मुझी पर हस रहे हैं सायत इन्हें भी यही वहम हो गया है कि मैं इन्हें चड़ाती हूँ अपने अधिकार के बाहर कोई काम कर बैठने से कजाचित हमारे चित की यही विरत्ती हो जाती है भिक्चुग राजा की गद्धी पर बैठ कर चाइन की नीम नहीं सुर सकता उसे अपने चारों तरफ सत्रू ही सत्रू दिखाई देंगे मैं समझती हूँ सभी साधी करने वाले बुढ़ों का यही हाल है आज सुसीला के कहने से मैं ठाकुर जी की जहांकी देखने जा रही थी अब यह साधारन बुढ़ी का आदमी भी समझ सकता है कि फूहर बहु बनकर बाहर निकलना अपनी हसी उड़ाना है लेकिन आप उसी वक्त ना जाने किधर से टपक पड़े और मेरी और त्रिसकार पूर नेत्रों से देख कर बोले कहां की तैयारी है मैंने कही दिया जरा ठाकुर जी की जहांकी देखने जाती हूँ इतना सुनते ही तेउरियां चढ़ा कर बोले तुम्हारे जाने की कुछ जरूरत नहीं जो इस्तरी अपने पती की सेवा नहीं कर सकती उसे देखताओं के दर्सन से पुन्य के बदले पाप होता है मुझे से उड़ने चली हो मैं आउर्तों की नस नस पहचानता हूँ ऐसा क्रूद आया की बस अब क्या कहूँ उसी दम कपड़ी बदल डाले और प्रण कर लिया कि अब कभी दर्सन करने न जाओंगी इस अविश्वास का भी कुछ ठिकाना है ना जाने क्या सोच कर रुख गई उनकी बात का जवाब तो यही था कि उसी छण घर से चल खड़ी होती फिर देखती मेरा क्या कर लेती इन्हें मेरा उदास और विमन रहने पर आश्चर होता है मुझे मन में कृतक्न समझते हैं अपनी समझ में इन्होंने मेरे साथ विवाह करके सायद मुझे पर बड़ा अहसान किया है इतनी बड़ी जायदाद और इतनी विशाल संपत्ती की स्वामनी होकर मुझे भूले न समाना चाहिए था आठों पहर इनका यसगान करते रहना चाहिए था मैं यह सब कुछ ना करके उल्टे और मोह लटकाए रहती हूँ कभी कभी मुझे बेचारे बर दया आती है यह नहीं समझते कि नारी जीवन में कोई ऐसी वस्तू भी है जिसे खोकर उसकी आखों में स्वम भी नरक तुल हो जाता है तीन दिन से बीमार हैं डाक्टर कहते हैं बचने की कोई आसा नहीं निमोनिया हो गया है पर मुझे ना जाने क्यों इनका गम नहीं है मैं इतनी वज्र हिर्दय कभी ना थी ना जाने वह मेरी कोमलता कहां चली गई किसी बीमार की सूरब देखकर मेरा हिर्दय करोना से चंचल हो जाता था मैं किसी का रोना नहीं सुन सकती थी वही मैं हूँ कि आज तीन दिन से उन्हें अपने बगल के कमरे में पड़े कराहते सुनती हूँ और एक बार भी उन्हें देखने न गई आख में आसू आने का जिक्री ही क्या मुझे ऐसा मालूम होता है इनसे मेरा कोई नाता ही नहीं मुझे चाहे कोई पिसाचनी कहे चाहे कुल्टा पर मुझे तो यहां कहने में लेश मात्र भी संकोच नहीं है कि इनकी बीमारी से मुझे एक प्रकार का हीरस्या मैं आनन्दा रहा है इन्होंने मुझे यहां कारावास दे रखा था मैं इसे विवाह का पवित्र नाम नहीं देना चाहती यह कारावास ही है मैं इतनी उदार नहीं हूँ कि जिसने मुझे काइद में डाल रखा हो उसकी फूजा करू जो मुझे लाथ से मारे उसके पैरों को चूमू मुझे तो मालूम हो रहा है हीशवर इन्हें इस पाप का दंड दे रहे है मैं निसंकोच होकर कहती हूँ कि मेरा इसे विवाह नहीं हुआ इस्तरी किसी के गले बांद दिये जाने से ही उसकी विवाहिता नहीं हो जाती वही संयोग विवाह का पत पा सकता है जिसमें कम से कम एक बार तो हिरदय प्रेम से पुलकित हो जाए सुनती हूँ महासय अपने कमरे में पड़े पड़े मुझे कोसा करते है अपनी बीमारी का सारा बुखार मुझे पर निकालते है लेकिन यहां इसकी परवा नहीं जिसका जी चाहे जायदाद ले धन ले मुझे इसकी जरूरत नहीं आज तीन दिन हुए मैं बिद्वा हो गई कम से कम लोग यही कहते हैं जिसका जो जी चाहे कहे पर मैं अपने को जो कुछ समझती हूँ वह समझती हूँ मैंने चूडिया नहीं तोड़ी क्यों तोड़ू मांग से सेंदुर पहले भी न डालती थी अब भी नहीं डालती बुड़े बाबा का क्रिया कर्म उनके सुपुत्र ने किया मैं पास न भटकी घर में मुझे पर मनमानी आलोचनाय होती है कोई मेरे गूते हुए बालों को देखकर नाक से कोड़ता है कोई मेरे आभूसनों पर आख मटकाता है यहां इसकी चिंता नहीं इन्हें चिढ़ाने को मैं भी रंग बिरंगी साडियां पहिंती हूँ और बंती समरती हूँ मुझे जरा भी दुख नहीं है मैं तू कैट से छूट गई इधर कई दिन बाद सुसीला के घर गई छोटा सा मकान है कोई सजावट ना सामान चरपाईयां तक नहीं पर सुसीला कितने आनंद से रहती है उसका उल्लास देखकर मेरे मन में भी भाती भात की कलपनाई उठने लगती है उन्हें कुचसित क्यों कहूँ जब मेरा मन उन्हें कुचसित नहीं समझता उनके जीवन में कितना उत्सा है आखें मुस्कराती रहती है होटों पर मदूर हास से खेलता रहता है बातों में प्रेम का सुरूत बहता हुआ जान पड़ता है इस आनन्द से चाहे वह कितना ही छणे को जीवन सफल हो जाता है फिर उसे कोई भूल नहीं सकता उसकी इसम्रती अंत तक के लिए काफी हो जाती है इस मिजराब की चोड हिरदय के इतारों को अंतकाल तक मधूर स्वरों से कमपित रख सकती है एक दिन मैंने सुसीला से कहा अगर तेरे पती देव कहीं परदेश चले जाएं तो रोते रोते मर जाएगी सुसीला गंभी भाव से बोली नहीं बहन मरूंगी नहीं उनकी याद सदेव प्रिफूलित करती रहेगी चाहे उन्हें परदेश में बरसों लग जाएं मैं यही प्रेम चाहिती हूँ इसी चोट के लिए मेरा मन तड़पता रहता है मैं भी आईसी ही स्मृती चाहिती हूँ जिससे दिल के तार सदेव बचते रहें जिसका नसा नित्य चाया रहे रात रोते रोते हिचकियां बन गई ना जाने क्यों दिल भर भर आता था अपना जीवन सामने एक बीहर मैदान की भाती फैला हुआ मालूम होता था जहां बभूलों के सिवा हरियाली का नाम नहीं घर भाड़े खाता था चित ऐसा चंचल हो रहा था कि कहीं उड़ जाऊं आज कल भक्ति के ग्रंतों की योर ताकने को जी नहीं चाहता कहीं सैर करने जाने की भी इक्छा नहीं होती क्या चाहती हूँ वह मैं स्वम नहीं जानती लेकिन मैं जो नहीं जानती वह मेरा एक-एक रोम जानता है मैं अपनी भावनाओं की सजीव भूमी हूँ मेरा एक-एक अंग मेरी आंत्रिक वेदना का आर्थनात कर रहा है मेरे चित्द की चंचलता उस अंतिम दसा को पहुँच गई है जब मनुस को निन्दा की ना लज्जा रहती है और ना भय जिन लोभी स्वार्थी माता पिता ने मुझे कुवे में ढखेला जिस पासाण हिदर प्राणी ने मेरी मांग में सेंदुर डालने का स्वांग किया उनके प्रति मेरे मन में बार बार दुस कामनाई उठती हैं मैं उन्हें लज्जित करना चाहती हूँ मैं अपने मुझ में कालिक लगा कर उनके मुझ में कालिक लगाना चाहती हूँ मैं अपने प्राण देकर उन्हें प्राण दंड देलाना चाहती हूँ मेरा नारित लुप्त हो गया है मेरे हिरदय में प्रचंड ज्वाला उठी हुई है घर के सारे आदमी सो रहे थे मैं चुपके से नीची उतरी द्वार खोला और घर से निकली जैसे कोई प्राणी गर्मी से व्याकूल होकर घर से निकली और किसी खुली हुई जगह की ओर दोड़े उस मकान में मेरा दम घुट रहा था सड़क पर सननाटा था दुकाने बंद हो चुकी थी सहसा एक बुढ़िया आती हुँ दिखाई दी मैं डरी कहीं चुड़ायल ना हो बुढ़िया ने मेरे समीब आकर मुझे सिर से पाउं तक देखा और बोली किसकी राह देख रही हो मैंने चिढ़ कर कहा मौट की बुढ़िया तुम्हारे नसीवों में तो अभी जिंदगी के बड़े बड़े सुख भोगने लिखे है अंधेरी राद गुजर गई आसमान पर सुभ़ की रूसनी आ रही है मैंने हसकर कहा अंधेरे में भी तुम्हारी आँखें इतनी तेज है कि नसीवों की लिखावट पढ़ लेती हो बुढ़िया आँखों से नहीं पढ़ती बेटी अकल से पढ़ती हूँ धूप में चूड़े नहीं सफेत किये है तुम्हारे बुरी दिन गए और अच्छे दिन आ रहे है हसो मत बेटी यही काम करते इतनी उम्र गुजर गई इसी बुढ़िया की बदौलत जो नदी में कूदने जा रही थी वे आज भूलों की सेच पर सो रही है जो जहर का पहला पीने को तयार थी वे आज दूद की कुलियां कर रही है इसी लिए इतनी राद गई निकलती हूँ कि अपने हाथों किसी अभागिन का उध्धार हो सके तो करूँ किसी से कुछ नहीं मांगती भगवान का दिया सब कुछ घर में है केवल यही इक्षा है कि अपने से जहां तक हो सके दूसरों का उपकार करूँ जिन्हें धन की इक्षा है उन्हें धन जिन्हें संतान की इक्षा है उन्हें संतान बस और क्या कहूँ वह मंत्र बता देती हूँ कि जिसकी जो इक्षा हो वह पूरी हो जाए मैंने कहा मुझे न धन चाहिए न संतान मेरी मनो कामना तुम्हारे बस की बात नहीं बुढिया हसी बेटी जो तुम चाहती हो वह मैं जानती हूँ तुम वह चीज चाहती हो जो संसार में होते हुए स्वर्ग की है जो देवताओं के वरदान से भी जयादा आनंद प्रद है जो आकास कुसम है गूलर का फूल है और अमावस का चांद है लेकिन मेरे मंत्रे में वह सकती है जो भाग को भी समार सकती है तुम प्रेम की प्यासी हो मैं तुम्हें उस नाव पर बैठा सकती हूँ जो प्रेम के सागर में प्रेम की तरंगों पर क्रिड़ा करती हुई तुम्हें पार उतार दे मैंने उतकंठित होकर पूछा माता तुम्हारा घर कहा है बुढिया बहुत नजदीक है बेटी तुम चलो तु मैं अपनी आखों पर बैठा कर ले चलू मुझे ऐसा महलुम हुआ कि यह कोई आकास की देवी है उसके पीछे पीछे चल पड़ी आह वह बुढिया जिसे मैं आकास की देवी समझती थी नरक की डाइन निकली मेरा सर्वनास हो गया मैं अम्रित खुजती थी विस मिला निर्मल स्वक्छ प्रेम की प्यासी थी गंदे विसाक्त नाले में गिर पड़ी वह वस्तु ना मिलनी थी ना मिली मैं सुसीला कासा सुक चाहती थी कुल्टाओं की विसावासना नहीं लेकिन जीवन पत में एक बार उल्टी राह चल कर फिर सीधे मार्ग पर आना कठे नहीं लेकिन मेरे अधाय पतन का प्राग मेरे सिर नहीं मेरे माता पिता और उस बूड़े पर है जो मेरा स्वामी बनना चाहता था मैं यह पंग्तियां ना लिखती लेकिन इस विचार से लिख रही हूँ कि मेरी आत्म कथा पढ़कर लोगों की आखें खुलें मैं फिर कहती हूँ अब भी अपने बालिकाओं के लिए मत देखो धन मत देखो जायदाद मत देखो कुलींता केवल वर देखो अगर उसके लिए जोड कवर नहीं पा सकती तो लड़की को कुमारी रख छोड़ो जहर देकर माल डालो गला गोंट डालो पर किसी बुढ़े खुसर से मत व्याहू इस तरी सब कुछ सह सकती है दारून से दारून दुख बड़े से बड़ा संकट अगर नहीं सह सकती तो अपने यवन काल की उमंगों का कुछला जाना रही मैं मेरे लिए अब इस जीवन में कोई आसा नहीं इस अधम दसा को भी उस दसा से ना बदलूँगी जिससे निकल कर आई हूँ प्लीज लाइक दिस वीडियो और सब्सक्राइब दे चैनल